नमस्ते भाइयों, android buddy में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं Redmi twelve five G के tips and tricks और इसके फीचर्स। ये मेरे पास Redmi twelve five G है, मैंने इसको ऑफलाइन से परचेज किया है। कल इसका मैंने अनबॉक्सिंग वीडियो डाला था, अगर आप लोगों ने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो जाकर देख सकते हैं। ऑफलाइन से आप लोग कैसे परचेस कर सकते हैं, क्या कुछ ऑफर्स वगैरह मिलेंगे, सब कुछ उस वीडियो में मैंने बताया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ पे Redmi का यूआई कुछ इस तरह का देखने को मिलता है आप लोगों को। नॉर्मल टिपिकल जो M I U I होता है वही M I U I मिलेगा। इन केस आप लोग बूट करते टाइम यहाँ पे ऐप ड्रॉअर को सेट करना भूल गए, बूट करते टाइम दो ऑप्शन देता है ऐप ड्रॉअर का और नॉर्मल स्क्रीन का। नॉर्मल स्क्रीन करेंगे तो सारे जो ऐप्स है वो आपको होम स्क्रीन पे ही रह जाएंगे। अभी भी देख सकते हैं बहुत सारे ऐप्स होम स्क्रीन पे ही है। तो अगर आप लोग ऐप ड्रॉअर भूल जाते हैं तो इसके लिए आप लोग होम स्क्रीन के अंदर लॉन्ग प्रेस कर सकते हैं और डायरेक्ट सेटिंग्स के अंदर आ सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे मोर के अंदर आप लोगों को जाना है और अंदर में आप लोगों को देखने को मिलेगा होम स्क्रीन का ऑप्शन, जिसके अंदर आप लोगों को सिलेक्ट करना है विथ ऐप ड्रॉअर। क्लासिक अगर आप लोग कर देते हैं तो यहाँ पे आपका सब कुछ होम स्क्रीन के अंदर आ जाएगा। चाहे तो आप लाइट मोड भी कर सकते हैं, जिसके अंदर में आइकन्स बड़े हो जाएंगे, यूआई टोटल ओवरऑल थोड़ा सा बिगर लगेगा, जिससे कोई बुजुर्ग आदमी अगर यूज़ करना चाहे तो ईजिली यूज़ कर पाएगा। देख सकते हैं अभी का आइकन्स थोड़े बड़े हो गए हैं, ओवरऑल यूआई जो स्क्रीन है वो भी काफ़ी बड़ा हो गया है, जिससे कोई भी लो विजिबिलिटी वाला पर्सन भी इसको यूज़ कर पाए ईजिली। इस फोन के अंदर जो डायलर मिलता है आप लोगों को M I U I का डायलर मिलता है, तो यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर भी मिलेगा विदाउट अनाउंसमेंट। यहाँ पे मैं आप लोगों को इस नंबर पे कॉल करके दिखाता हूँ कैसे आप लोग ये काम कर पाएंगे। तो देख सकते हैं मैंने स्पीकर फोन पे डाल दिया है और क्योंकि मैं कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट करूंगा और देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी अनाउंसमेंट नहीं होगा। देख सकते हैं कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे स्टार्ट हो गया है और यहाँ पे कोई भी अनाउंसमेंट वगैरह यहाँ पे नहीं हुआ है। इस फोन के अंदर देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे स्पीकर फोन पे डाल दिया है, तो देख सकते हैं जब भी कॉल रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ कोई भी अनाउंसमेंट नहीं हो रहा है। प्रीवियस कुछ Xiaomi phones के अंदर यहाँ पे गूगल का डायलर मिल रहा था, जिसकी वजह से आप लोग कॉल रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। कॉल रिकॉर्डिंग करते भी तो अनाउंसमेंट हो जाता, लेकिन यहाँ पे Xiaomi का डायलर आप लोगों को देखने को मिल रहा है। डायलर के सेटिंग के अंदर जाके आप लोग कॉल रिकॉर्डिंग को सेटअप भी कर सकते हैं। यहाँ पे ऑल नंबर्स के लिए आप लोग कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर सिलेक्टेड कुछ नंबर्स के लिए आप लोग कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं, या फिर ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग करना आप लोग चालू कर सकते हैं। यहाँ पे होम स्क्रीन के अंदर जो फोल्डर्स आप लोगों को देखने को मिलेंगे, यहाँ पे आप लोग मल्टीपल फोल्डर्स भी क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन जो फोल्डर्स एग्जिस्टिंग है उनको आप लोग चाहे तो लार्ज साइज का बना सकते हैं। यहाँ पे फोल्डर्स के अंदर लॉन्ग प्रेस करने पे एडिट फोल्डर के अंदर आ सकते हैं आप लोग, और यहाँ पे आप लोग इनलार्ज या फिर एक्स डबल एक्सएल यहाँ पे कर सकते हैं।
और इसके बाद इसको टिक करेंगे तो देख सकते हैं कुछ इस तरह का आप लोगों को फोल्डर देखने को मिलेगा। और इसके अंदर से कोई भी ऐप अगर आपको ओपन करना है डायरेक्टली ऐप के अंदर सेलेक्ट करके आप लोग ओपन कर सकते हैं, आपको फोल्डर को टैप करके ओपन करने की जरूरत नहीं है। इस फोन के अंदर आप लोगों को ईथरनेट शेयरिंग का ऑप्शन देखने को मिलता है, यानी कि लैन के मदद से भी आप लोग इंटरनेट शेयर कर पाएंगे। इसके लिए आप लोगों को सेटिंग्स के अंदर आना है, उसके बाद कनेक्शन एंड शेयरिंग के अंदर आना है, उसके बाद पोर्टेबल हॉटस्पॉट के अंदर नीचे की तरफ आप लोगों को देखने को मिलेगा शेयर वाया ईथरनेट। इसका मतलब मैं आप लोगों को समझाता हूँ, यहाँ पे जो टाइप सी पोर्ट है इसके अंदर में आप लोगों को एक डिवाइस आप लोगों को कनेक्ट करना है टाइप सी टू ईथरनेट, यानी कि जो लैन पोर्ट होता है कंप्यूटर के बैक साइड में वो आप लोग यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं और उसके सहारे लैन केबल की मदद से आप लोग डायरेक्टली अपने पीसी में मोबाइल डेटा को शेयर कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे ब्लूटूथ टेथरिंग, यूएसबी टेथरिंग और हॉटस्पॉट तो है ही, यहाँ पे ऑप्शंस आप लोगों को मिल जाएंगे। इस फोन में आप लोग चाहे तो वाईफाई और हॉटस्पॉट एक साथ इनेबल रख सकते हैं। यहाँ पे वाईफाई अगर आपको ऑन करना है वाईफाई ऑन करके रख सकते हैं। साथ ही में यहाँ पे अगर आपको हॉटस्पॉट भी इनेबल करना है तो हॉटस्पॉट को भी आप लोग इनेबल करके रख सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे वाईफाई में मेरा कनेक्टेड है फोन, साथ ही में यहाँ पे मेरा खुद का पर्सनल हॉटस्पॉट जो है वो भी यहाँ पे मैंने चालू करके रखा है। फोन के अंदर इनबिल्ट डार्क मोड आप लोगों को देखने को मिलता है। यहाँ पे नोटिफिकेशन ड्रॉअर को नीचे लाने के बाद ही आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे डार्क मोड का ऑप्शन आप लोग को यहीं पे मिल जाता है। डायरेक्टली यही से आप लोग डार्क मोड को एनेबल या डिसेबल कर सकते हैं। देख सकते हैं अभी डार्क मोड एनेबल कर दिया है मैंने, तो पूरा ब्लैक स्क्रीन के अंदर फोन बन के आ गया है। इसके अलावा और भी बहुत सारे नोटिफिकेशन मिलेंगे जिसके अंदर में यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग का फीचर भी आप लोग को यही से मिल जाता है। इसके अंदर में आप लोग डायरेक्टली यही से स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग स्क्रीन रिकॉर्डिंग का जो रेजोल्यूशन है वो चेंज वगैरह कर सकते हैं। नोटिफिकेशन टॉगल्स में और भी बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे आप लोगों को, जैसे यहाँ पे Q R code scanner directly यही से मिल जाता है आप लोगों को। साथ ही में यहाँ पे battery saver, ultra battery saver भी आप लोगों को यहीं पे मिल जाएगा। फ्लोटिंग विंडो का सपोर्ट आप लोगों को यहाँ पे मिलेगा। सपोज आप लोग कोई भी ऐप को ओपन करके रखे हैं और उसको आप लोग फ्लोटिंग विंडो में ओपन करना चाहते हैं। ऐप को ओपन करने के बाद यहाँ पे नोटिफिकेशन टॉगल्स के अंदर आने के बाद फ्लोटिंग विंडो को सिलेक्ट करना है और कुछ इस तरह से आपका फ्लोटिंग विंडो में ऐप खोल के आ जाएगा। आप दूसरा कोई भी ऐप अगर चाहे तो यहाँ पे ओपन कर सकते हैं और उस विंडो को यहाँ पे साइड में ऐसे छोटे करके देख सकते हैं। और बाद में जो मेन काम है वो हो जाने के बाद आप लोग दोबारा से इस ऐप को इस तरह से ओपन करके चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे स्प्लिट स्क्रीन का फीचर भी आप लोगों को यहाँ मिल जाता है। तो यहाँ पे ऐप के अंदर आने के बाद आप यहाँ पे ऐप के आइकन को लॉन्ग प्रेस करके स्प्लिट स्क्रीन विंडो में स्प्लिट स्क्रीन मोड में भी जा सकते हैं, या फिर यहाँ पे देख सकते हैं फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन भी यही से मिल जाता है आप लोगों को। इस फोन के अंदर जो रिसेंट मेनू है कुछ इस तरह का दिखता है, देख सकते हैं रिसेंट में जो ऐप्स है वो कुछ इस तरह का दिखता है। लेकिन अगर आप लोग चाहे तो इसके लेआउट को चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के लिए आप लोग को लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करना है होम स्क्रीन के अंदर, सेटिंग्स के अंदर जाना है और उसके बाद मोर के अंदर जाना है। अरेंज आइटम इन रिसेंट्स का ऑप्शन है, इसको सिलेक्ट करके आप लोग वर्टिकली को हॉरिजॉन्टली कर सकते हैं।
तो रीसेट मेनू जो है कुछ इस तरह का आपका बन के आ जाएगा। इस फोन के अंदर आप लोगों को app lock का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो app lock एक्टिवेट करने के लिए आप लोग यहाँ पे सिक्योरिटी ऐप के अंदर जा सकते हैं और इसके अंदर में नीचे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा app lock का ऑप्शन और इस app lock के ऑप्शन को सिलेक्ट करके आप लोग यहाँ पे app lock सेटअप कर सकते हैं। यहाँ पे कोई पासवर्ड फर्स्ट में आप लोग सेटअप कर लीजिए और उसके बाद आप लोग किसी भी ऐप को लॉक कर सकते हैं। यहाँ पे प्री सजेस्टेड कुछ ऐप्स है जिनको आप लोग लॉक कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट करके सिर्फ एक ही ऐप को लॉक करता हूँ और यहाँ पे फिंगरप्रिंट भी आप लोग एनेबल कर सकते हैं इस app lock के लिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे जब भी मैं ओपन करने जाऊँगा तो यहाँ पे मुझे पासवर्ड या फिंगरप्रिंट के लिए पूछेगा। तो फिंगरप्रिंट डाल दिया, ओपन हो गया। दोबारा जब ओपन करूँगा तो देख सकते हैं लॉक नहीं हो रहा है। तो इस चीज़ को भी आप लोग चेंज कर सकते हैं। app lock सेटिंग्स के अंदर जाके जो सेटिंग्स का आइकन है इसको आप लोगों को क्लिक करना है और और यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन है लॉक सेटिंग्स का, when device is locked का सिलेक्ट है और when device is locked और आफ्टर एग्जिटिंग ऐप, इसको आप लोगों को सिलेक्ट कर देना है। और जितने बार भी आप लोग ऐप को एग्जिट करेंगे उतने बार आप लोगों को पासवर्ड के लिए पूछेगा। देख सकते हैं एग्जिट कर दिया, दोबारा से ओपन किया, दोबारा से पासवर्ड के लिए पूछ रहा है। और app lock सेटिंग्स के अंदर और एक ऑप्शन देख सकते हैं आप लोग, want to hide sensitive notifications. तो यहाँ पे सिलेक्ट करके आप लोग नोटिफिकेशंस को भी डिसेबल कर सकते हैं, यानी कि जो app lock आप लोग यूज़ कर रहे हैं जिस ऐप के अंदर, उसका कोई भी नोटिफिकेशन यहाँ पे नोटिफिकेशन ड्रॉअर में नहीं दिखाएगा, जिससे आप लोगों का जो प्राइवेसी है और इंक्रीज हो जाएगा। इस फोन में आप लोग ऐप को हाइड करना चाहते हैं तो वो भी आप लोग कर सकते हैं। यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर सर्च के अंदर आके आप लोग ऐप हाइड सेलेक्ट कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे हिडन ऐप्स का ऑप्शन आप लोगों को मिलेगा, इसको सिलेक्ट कर लेना है आप लोगों को। और इसके बाद जो भी ऐप को आप हाइड करना चाहते हैं तो वो आप लोग हाइड कर सकते हैं। और हाइड को अनहाइड करने के लिए आप लोग क्या कर सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे टू फिंगर से स्प्रेड करेंगे तो इस तरह से आप लोग अनहाइड कर सकते हैं। और इस हाइड और अनहाइड को अगर आप लोग लॉक करना चाहते हैं तो यहाँ पे सेटिंग्स के अंदर आके यहाँ पे आप लोग app lock को सिलेक्ट कर देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो अमेजोन ऐप था, अमेजोन ऐप यहाँ पे होम स्क्रीन के अंदर या फिर मेनू से यहाँ पे गायब हो गया है। अगर मुझे वो ऐप चाहिए तो होम स्क्रीन के अंदर इस तरह से मुझे स्वाइप करना है और देख सकते हैं यहाँ पे लॉक स्क्रीन आ जा रहा है। तो लॉक स्क्रीन मुझे यहाँ पे ओपन करना है और देख सकते हैं हिडन ऐप्स जो है वो भी मुझे यहाँ पे मिल जा रहा है। आप चाहे तो इनके नोटिफिकेशंस भी यहाँ पे हाइड कर सकते हैं। इस फोन का जो फिंगरप्रिंट सेंसर है इसको डबल टैप करके आप लोग मल्टीपल काम कर सकते हैं। मैंने इसको सेटअप करके रखा है साइलेंट मोड करने के लिए। तो जब भी मैं डबल टैप करूंगा तो फोन साइलेंट मोड में आ जाएगा, देख सकते हैं। और डबल टैप करूंगा तो दोबारा से साइलेंट मोड से यहाँ पे एग्जिट हो जाएगा, देख सकते हैं। तो इसको सेटअप करने के लिए आप लोग को सेटिंग्स के अंदर जाना है। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आप लोग को यहाँ पे नीचे की तरफ एडवांस एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। एडिशनल सेटिंग्स के अंदर यहाँ पे आप लोगों को जेस्चर शॉर्टकट्स करना जाना है और नीचे की तरफ देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे डबल टैप फिंगरप्रिंट सेंसर इसका ऑप्शन है। यहाँ पे आप लोग लॉन्च कैमरा कर सकते हैं, लॉन्च गूगल असिस्टेंट कर सकते हैं। इसके अलावा भी नन करके भी रख सकते हैं, जिससे आप लोग कोई भी इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा भी पावर बटन को डबल प्रेस करके आप लोग टर्न ऑन फ्लैश लाइट या फिर लॉन्च कैमरा कर सकते हैं। इसमें से जिसको भी आप लोग एक्टिवेट करेंगे वो यहाँ पे काम करेगा। डबल प्रेस करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे फ्लैश लाइट क्विकली ऑन हो जा रहा है और डबल प्रेस करेंगे तो दोबारा से ऑफ हो जाएगा। या फिर आप लोग चाहे तो यहाँ पे इसको डिसेबल करके कैमरे को कर सकते हैं। पावर बटन या फिर वॉल्यूम बटन आप लोग किसी में भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट मैं पावर बटन का दिखाता हूँ। देख सकते हैं कैमरा जल्दी से ऑन हो गया। अभी मैं वॉल्यूम डाउन बटन करके दिखाऊंगा। देख सकते हैं वॉल्यूम डाउन बटन से भी आप लोग कैमरे को क्विकली ओपन कर सकते हैं। तो अगर आप लोग फोटो वीडियो वगैरह कैप्चर करते हैं बहुत ही फ्रीक्वेंटली तो आप लोग इस फीचर को डेफिनेटली एनेबल करके रख सकते हैं। यहाँ पे थ्री फिंगर से स्क्रीनशॉट का फीचर भी आप लोगों को मिलता है। थ्री फिंगर से स्क्रॉल करने से आप लोगों का स्क्रीनशॉट बन के आ जाएगा। अगर आप लोगों को पार्शियल स्क्रीनशॉट लेना है तो थ्री फिंगर से आप लोग ऐसे होल्ड कर सकते हैं और उसके बाद कुछ इस तरह का स्क्रीन आएगा और ड्रैग करके जितना एरिया का आपको स्क्रीनशॉट लेना है उतने एरिया का आप लोग स्क्रीनशॉट ले पाएंगे। इस फोन का जो पावर बटन है वो पावर मेनू के लिए काम नहीं करता है। इसको अगर आप लोग लॉन्ग प्रेस करते हैं तो यहाँ पे गूगल असिस्टेंट आ जाता है। तो यहाँ पे अगर आप लोग पावर मेनू लाना चाहते हैं तो यहाँ पे आप लोग सिंपल काम कर सकते हैं। वॉल्यूम अप और पावर बटन को आप लोग को प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे पावर मेनू आ जाता है। तो इसकी मदद से आप लोग फोन को ऑफ या रिस्टार्ट कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे इस तरह का नेविगेशन बटन्स देखने को मिलता है, लेकिन अगर आप लोग जेस्चर नेविगेशन यूज करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। इसके लिए लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करना है होम स्क्रीन के अंदर, सेटिंग्स के अंदर जाना है, मोर के अंदर जाना है। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे सिस्टम नेविगेशन को बटन से चेंज करके जेस्चर यहाँ पे कर देना है। देख सकते हैं तो इस तरह का जेस्चर नेविगेशन आ जाता है और यहाँ पे फुल स्क्रीन इंडिकेटर कर देंगे तो यहाँ पे जो जेस्चर का बार आता है वो भी यहाँ पे नहीं दिखेगा। और देख सकते हैं कुछ इस तरह से आप लोग अपने फोन को फुल स्क्रीन मोड में यूज कर सकते हैं। आप लोगों को रिसेंट मेनू में जाना है, कुछ इस तरह से आप लोग जा सकते हैं। आप लोगों को बैक में जाना है, इस तरह से आप लोग बैक में जा सकते हैं। फोन के रीसेट मेनू में जाएंगे तो आप लोगों को यहाँ पे रैम स्टेटस देखने को नहीं मिलेगा। देख सकते हैं यहाँ पे कहीं पे भी रैम स्टेटस आप लोगों को देखने को नहीं मिल रहा है। लेकिन अगर आप लोग रैम स्टेटस देखना चाहते हैं तो इसके लिए आप लोग यहाँ पे लॉन्ग प्रेस एंड होल्ड करके सेटिंग्स में दोबारा से जा सकते हैं। मोर के अंदर आप लोगों को यहाँ पे शो मेमोरी स्टेटस का एक ऑप्शन है, इसको एनेबल कर देना है। इसको एनेबल कर देंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे ऊपर की तरफ कॉर्नर में आप लोगों को रैम कितना खाली है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। और रैम से याद आया, यहाँ पे आप लोगों को एक्सटेंडेड रैम देखने को मिलता है, जिसकी मदद से आप लोग रैम को एक्सपैंड कर सकते हैं। इसके लिए सेटिंग्स के अंदर आप लोगों को एडिशनल सेटिंग्स के अंदर जाना है। एडिशनल सेटिंग्स के अंदर जाएंगे तो यहाँ पे मेमोरी एक्सटेंशन का ऑप्शन है, तो यहाँ पे देख सकते हैं अप टू सिक्स जी बी तक आप लोग रैम को एक्सपैंड कर पाएंगे। याद रखिए यहाँ पे मेरे पास सिक्स जी बी वेरिएंट है तो सिक्स जी बी को और सिक्स जी बी तक एक्सपैंड कर सकते हैं। अगर आपके पास फोर जी बी है तो आप लोग और फोर जी बी एक्सपैंड कर पाएंगे। अगर आपके पास एट जी बी है तो मैक्सिमम एट जी बी तक आप लोग एक्सपैंड कर पाएंगे रैम को। इस फोन का जो डिस्प्ले है यहाँ पे आप लोगों को नाइन्टी हर्ट्ज का डायनेमिक रिफ्रेश रेट देखने को मिलता है। तो ये चीज़ को एनेबल या डिसेबल करने के लिए आप लोग सेटिंग्स के अंदर जा सकते हैं। सेटिंग्स के अंदर डिस्प्ले का ऑप्शन मिलेगा आप लोगों को और इसके अंदर में देखेंगे तो यहाँ पे रिफ्रेश रेट जो है, रिफ्रेश रेट के अंदर यहाँ पे आप लोगों को डिफॉल्ट का ऑप्शन है। डिफॉल्ट का ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ पे आप लोगों को ऑटोमेटिक जो रिफ्रेश रेट होता है वही दिखेगा। अगर आप लोग कस्टम रिफ्रेश रेट में जाएंगे, यहाँ पे सिलेक्ट करके आप लोग फोर्सफुली नाइन्टी हर्ट्ज या फिर सिक्सटी हर्ट्ज पे यहाँ पे रख सकते हैं। डिफॉल्ट पे रखेंगे तो जो ऑटोमेटिक जो स्पीड है वो इंक्रीज या डिक्रीज होगा। जब आप लोग स्क्रॉलिंग वगैरह कुछ ऐसा कुछ काम करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे फास्ट रिफ्रेश रेट मिलेगा। जब आप लोग स्टैटिक स्क्रीन देखेंगे तो आपका यहाँ पे जो रिफ्रेश रेट है वो घट के सिक्सटी या फिर थर्टी हर्ट्ज भी हो जाएगा। रिफ्रेश रेट के ऊपर कलर स्कीम का ऑप्शन है, तो कलर स्कीम के अंदर यहाँ पे आप लोग विविड कलर्स कर सकते हैं। अगर आप लोगों को और ज़्यादा सैचुरेट कलर्स चाहिए तो सैचुरेट कर सकते हैं, या फिर स्टैंडर्ड करेंगे तो नॉर्मल स्टैंडर्ड सा कलर आप लोगों को देखने को मिलेगा। अगर आप लोग ज़्यादा सैचुरेटेड कलर पसंद नहीं करते तो इस ऑप्शन को आप लोग सिलेक्ट कर सकते हैं। इस फोन के अंदर थीम्स का सपोर्ट भी आप लोगों को देखने को मिलता है, तो थीम्स के अंदर जा सकते हैं आप लोग। थीम्स के अंदर देख सकते हैं बहुत सारे थीम्स आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे आप लोग मल्टीपल थीम्स डाउनलोड करके यहाँ पे लॉक स्क्रीन, होम स्क्रीन सब कुछ आप लोग यहाँ पे चेंजेस वगैरह कर सकते हैं, पूरा कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे में wallpapers, ringtones, fonts, even fonts भी अगर आप लोग चाहे तो चेंज कर सकते हैं। डाउनलोड करके डिफरेंट डिफरेंट फॉन्ट्स भी आप लोगों को मिल जाएंगे। इनमें से किसी भी फॉन्ट को आप लोग अपने फ़ोन के अंदर सेटअप कर सकते हैं। फ़ोन के स्टेटस बार के अंदर आप लोगों को नेटवर्क स्पीड देखने को नहीं मिलता है, लेकिन अगर आप लोग इसको एनेबल करना चाहते हैं तो यहाँ पे नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर के अंदर आना है, सेटिंग्स के अंदर, और इसके अंदर में देख सकते हैं यहाँ पे स्टेटस बार का ऑप्शन है। स्टेटस बार के ऑप्शन के अंदर आप लोग यहाँ पे शो कनेक्शन स्पीड इसको एनेबल कर देंगे तो ऊपर में देख सकते हैं नेटवर्क स्पीड भी एनेबल हो जाएगा। देख सकते हैं नेटवर्क स्पीड दिखा रहा है। साथ ही में यहाँ पे बैटरी जो इंडिकेटर है, बैटरी इंडिकेटर बाय डिफॉल्ट कुछ इस तरह का दिखता है। अगर आप चाहे तो बैटरी इंडिकेटर को भी चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे विदाउट परसेंटेज आप लोग डाल सकते हैं या फिर परसेंटेज को एकदम बाहर में रख सकते हैं। नोटिफिकेशन टॉगल्स है, इनको आप लोग चाहे तो एडिट कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ कुछ टॉगल्स है जो आप लोगों को नीचे देखने को नहीं मिलेंगे, इसके लिए आपको एडिट पे सिलेक्ट करना है। और देख सकते हैं यहाँ पे नीचे कुछ एक्स्ट्रा नोटिफिकेशन टॉगल्स आप लोगों को देखने को मिलता है, जिनको आप लोग नीचे से ऊपर में लेके जा सकते हैं। और अगर कोई अननेसेसरी नोटिफिकेशन है जिसको आप लोग देखना नहीं चाहते, उसको आप लोग यहाँ से माइनस पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पे डिलीट होकर नीचे आ जाएगा। इस फोन का जो सिक्योरिटी ऐप है, सिक्योरिटी ऐप के अंदर मैंने आप लोगों को app lock दिखाया था। तो app lock के अलावा भी यहाँ पे आप लोगों को गेम टर्बो का ऑप्शन मिलता है, जिसके अंदर से आप लोग गेमिंग मोड को एनेबल कर सकते हैं। और उसके साथ में यहाँ पे आप लोग सेटिंग्स वगैरह कर सकते हैं, गेम का परफॉर्मेंस वगैरह कैसा रहेगा, ये सब चीज़ आप लोग यही से सेटअप कर सकते हैं। गेम को बूस्ट करना है, पावर सेविंग मोड में आप लोग गेम प्ले करना चाहते हैं, ये सब सेटिंग आप लोग यहाँ से गेम मोड के गेम टर्बो के अंदर आके सेटअप कर सकते हैं। डेटा यूजेज का ऑप्शन आप लोग को यहाँ पर मिलेगा। डेटा यूजेज के अंदर आप लोग रिस्ट्रिक्ट डेटा कर सकते हैं, यानी कि अगर आपको पर्टिकुलर किसी ऐप का डेटा रिस्ट्रिक्ट करना है मोबाइल मोबाइल का या वाईफाई का, तो वो आप लोग कर सकते हैं। यहाँ पे अमेज़न का अगर रिस्ट्रिक्ट करना चाहूँगा तो यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट कर सकता हूँ मैंने वाईफाई और मोबाइल डेटा से, तो, तो यहाँ पे जो ऐप है वो मोबाइल डेटा को यूज़ नहीं कर पाएगा। फेसबुक क्लीनर का एक ऑप्शन मिलता है आप लोगों को यहाँ पे। फेसबुक में बहुत सारे जंक फाइल्स ऐड होते जाते हैं इन the long run, तो आप लोग चाहे तो उनको ईजिली डिलीट कर सकते हैं यहाँ से। अगर आप क्लीन करना चाहते हैं तो यहाँ से आके क्लीन कर सकते हैं एक ही झटके में। एक जो फीचर मुझे यहाँ पे नहीं मिला वो है डुअल ऐप का। डुअल ऐप का ऑप्शन कोई भी मुझे नहीं मिल रहा है यहाँ पे।
तो I guess कि यहाँ पे डुअल ऐप का ऑप्शन नहीं है या फिर मुझे नहीं मिल रहा है। अगर आप में से किसी को डुअल ऐप के बारे में पता है इस फोन के रिगार्डिंग तो आप लोग नीचे कमेंट में बता सकते हैं ताकि दूसरों को भी हेल्प हो जाए। इस फोन के अंदर आप लोग वन हंड्रेड मोड भी देखने को मिलता है। इस तरह से आप लोग वन हंड्रेड मोड के अंदर आ सकते हैं, लेकिन ये जो वन हंड्रेड मोड है इसको यूज़ करने के लिए आप लोग को फर्स्ट में सेटअप करना पड़ेगा। इसके लिए सेटिंग्स के अंदर चले आइए। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद आप लोग को एडिशनल सेटिंग्स देखने को मिलेगा। एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आप लोग को यहाँ पे वन हंड्रेड मोड का ऑप्शन मिलेगा और इसको आप लोग को एनेबल करना है। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ नोटिस कीजिए, यहाँ पे अगर आपका जेस्चर बार हिडन रहता है तो यहाँ पे वन हंड्रेड मोड काम नहीं करेगा, क्योंकि जेस्चर बार के अंदर ही आप लोगों को इस तरह से स्वाइप करना है, तब जाके आप लोग वन हंड्रेड मोड के अंदर आ सकते हैं, वरना आप लोग नहीं आ पाएंगे। अगर ये चीज़ हिडन है तो आप लोग वन हंड्रेड मोड यूज़ नहीं कर पाएंगे। और भाइयों इसी के साथ खत्म होता है Redmi twelve five G के tips and tricks और इसके फीचर्स। मुझे उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक शेयर करना ना भूले। साथ ही में अगर आप लोग को और भी ऐसे वीडियोस देखना है तो चैनल को सब्सक्राइब जल्दी से करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और आपका दिन शुभ हो।